देखिए, सिर दर्द होने के बहुत सारे कारण हैं, कई कारण हैं और सिर दर्द भी कई प्रकार के होते हैं। इन्हीं में से एक होता है migraine. जी हाँ, migraine सिर दर्द का एक प्रकार होता है। जय श्री कृष्णा दोस्तों, मैं हूं Narendra Agarwal और आप देख रहे हैं Narendra Agarwal YouTube channel. तो आज इस वीडियो में हम आपको migraine के लक्षण, कारण और घरेलू उपचार, घरेलू उपाय शेयर करने जा रहे हैं। तो इस वीडियो को आप पूरा अंत तक देखने की कृपा कर लेना और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद में इसे अपने यार, दोस्त, मित्र, रिश्तेदारों के साथ में ज़रूर से शेयर करना। क्या पता आपका एक छोटा सा शेयर किसी के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी साबित हो। तो आइए शुरू करते हैं। migraine एक प्रकार का बहुत ही गंभीर सिर दर्द माना जाता है। तो इस दर्द में क्या होता है, जो व्यक्ति पीड़ित व्यक्ति होता है उसके सिर में एक तरफ या फिर दोनों तरफ बहुत तेज़ दर्द महसूस होता है। इतना तेज़ दर्द महसूस होता है कि आंखों के आसपास भी तेज़ दर्द होने लगता है। कभी-कभी तो इस दर्द के कारण आंखें खोलकर देख पाना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। migraine का दर्द बहुत ही ज़्यादा तेज़ होता है, व्यक्ति कुछ कर नहीं पाता है, व्यक्ति कुछ समझ नहीं पाता है। migraine में आधे सिर में दर्द रहता है और इसी कारण से इस दर्द को आधा सीसी भी कहा जाता है सामान्य भाषा में। ये दर्द होने पर व्यक्ति को मतली, उल्टी आना, घबराहट होना, ऐसे लक्षण या परेशानियां हो सकती है। तो यदि किसी व्यक्ति के साथ में इस तरह की समस्या है कि आधा सीसी सिर में बार-बार दर्द होता है, खासकर आधे हिस्से में दर्द होता है, तो ये migraine हो सकता है। और migraine होने पर मतली, उल्टी होना, खासकर प्रकाश और ध्वनि, आवाज़ के प्रति व्यक्ति की संवेदनशीलता बहुत अधिक बढ़ जाती है। यदि आप ऐसे व्यक्ति को अंधेरे में रखते हैं तो उसे रिलैक्स महसूस होता है। यदि आप उसे धूप में ले जाते हैं, बाहर ले जाते हैं, शोर शराबे वाले स्थान पर ले जाते हैं, तो बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा हो जाता है व्यक्ति। तो किसी के साथ ऐसे ही लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो समझ लीजिए कि ये साधारण सिर दर्द नहीं है बल्कि migraine है। migraine के कारण होने वाले सिर दर्द की पहचान आरा से होती है। आरा दृष्टि संबंधित परेशानी यानी कि विजुअल डिस्टर्बेंस को कहा जाता है, जिसमें मरीज को रुक रुक कर चमकीली रोशनी दिखाई देती है। कभी-कभी टेढ़ी मेढ़ी रेखाएं आंखों के सामने घूमती हुई दिखाई देती है। आंखों के सामने काले काले धब्बे दिखाई देने लगते हैं। स्किन में चुभन होती है, कमजोरी महसूस होती है और आंखों के नीचे काले घेरे होना, गुस्सा, चिड़चिड़ापन और सिर में एक ही हिस्से में यदि दर्द होता है तो ये सारे के सारे लक्षण migraine के लक्षण हैं। वैसे migraine एक न्यूरोलॉजिक समस्या है, तंत्रिका तंत्र की समस्या है। तो मस्तिष्क के तंत्रिका तंत्र में जब कुछ डिस्टर्बेंस हो जाता है, विकार आ जाता है, तो migraine का कारण बन सकता है। तो migraine में ऐसा भी लगता है कि जैसे कोई हथौड़े मार रहा हो, कभी-कभी ये पूरे सिर में भी होने लगता है। तो ऐसी स्थिति में क्या करें? देखिए, migraine बहुत ही ज़बरदस्त सिर दर्द वाली बीमारी है और इसके लिए आपको अगर बार-बार ऐसा होता है तो तुरंत अलर्ट हो जाने की आवश्यकता है, क्योंकि migraine होने पर और भी बहुत सारे कुछ रोग जो हैं वो जुड़ जाते हैं, जैसे कि ब्लड प्रेशर हाई होने लगता है। migraine कुछ घंटों से लेकर कई दिनों तक बना हुआ रह सकता है। खासकर सर्दी लगने पर, वायरस या बुखार आने पर ये भी सिर दर्द के कारण बन जाते हैं। तो फिर क्या करें? तो देखिए, migraine से बचने के लिए आप कुछ घरेलू उपायों को काम में ले सकते हैं। जब भी कभी तापमान में बदलाव हो, ऐसे स्थितियों से आप बचें। जैसे कि आप गर्मी में एयर कंडीशनर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो एकदम से ठंडे से गर्म में ना निकलें और गर्म से एकदम से ठंडे में ना आए। तेज़ गर्मी में घर आकर बहुत ज़्यादा ठंडा पानी ना पिएं। गर्मी के मौसम में तेज़ धूप में बाहर निकल रहे हैं तो कोशिश कीजिए कि सूरज की सीधी रोशनी आपके सर पर ना पड़े, आंखों पर ना पड़े। तो इसके लिए सनग्लासेस का प्रयोग करें और छाते का प्रयोग करें। कोशिश कीजिए कि गर्मी के दिनों में, गर्मी के मौसम में जब तेज़ धूप हो तो बाहर ही निकलने से बचें, बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो तो। और गर्मी हो या सर्दी हो, 10 से 12 गिलास पानी ज़रूर से पिएं। ये आपको हाइड्रेट रखेगा, क्योंकि डिहाइड्रेशन होने पर migraine की समस्या बढ़ने लगती है। तो ज़्यादा से ज़्यादा पानी का प्रयोग करें, ये पानी ही आपके लिए दवाई का काम करेगी। उमस वाली चीज़ें खाने से बचिए जिनसे ज़्यादा पसीना निकलता हो, जैसे कि चाय और कॉफ़ी। बहुत ज़्यादा मिर्ची मसालेदार पदार्थ ना खाएं और कोशिश कीजिए कि सुबह जल्दी उठकर पाँच बजे के आसपास, सर्दी हो या गर्मी, सुबह सुबह टहलने के लिए जाएं, नंगे पांव घास पर चलें। इससे सिर में होने वाला तनाव कम होता है और अगर तनाव कम रहेगा तो आपके और तनाव यदि कम रहेगा तो हार्मोन्स भी बैलेंस में रहेंगे और आपका migraine काफ़ी हद तक या पूरी तरह से ठीक भी हो सकता है। migraine को पूरी तरह से ठीक करने के लिए दवाई से ज़्यादा ज़रूरत है कि आप लगभग आधे से पौन घंटा, तीस से पैंतालीस मिनट योग और प्राणायाम ज़रूर से करें। रोज़ाना दस मिनट का मेडिटेशन भी इसमें शामिल कर सकते हैं, ये काफ़ी फ़ायदेमंद आपके लिए साबित होगा। migraine का दर्द रहता है, ऐसे मरीजों को बहुत सारा तरल पदार्थ लेना चाहिए, यानी कि सूप, नींबू पानी, नारियल पानी, छाछ, लस्सी और हरी सब्जियों को अपने भोजन में पर्याप्त मात्रा में, फलों को अपने भोजन में पर्याप्त मात्रा में आप शामिल करें। कम से कम नमक जो है वो आप कम कर दें और चाय, कॉफ़ी और कोल्ड ड्रिंक ऐसी चीज़ों से आपको बहुत बचना है, बहुत ज़्यादा बचना है। अल्कोहल और चॉकलेट, इससे भी आप बचकर रहिए। तेज़ तेल मसाले वाली चीज़ों से आप बचकर रहिए और अच्छी नींद लेने की कोशिश कीजिए, क्योंकि जब आप अच्छी नींद लेते हैं तो आपकी सिर दर्द की आवृत्ति और तीव्रता को अच्छी नींद जो है वो कम करती है। तो यदि आप एक गहरी और अच्छी नींद लेने में सफल हो जाते हैं तो आप काफ़ी हद तक migraine को कंट्रोल कर लेते हैं। तो ये तो है वो सामान्य उपाय जिन्हें आपको करना है। अब यदि migraine का दर्द तेज हो रहा है, वो तो बचने के उपाय थे, अब तेज हो रहा है तो फिर उस समय क्या करें भाई? तो इसके लिए आप कुछ उपाय कर सकते हैं, जैसे कि आइस पैक की आप मदद ले सकते हैं। जी हाँ, बर्फ़ का पैक जो होता है उसकी आप मदद लीजिए। migraine की वजह से जो है सर की मांसपेशियां जो है सूजने लगती है, स्वेलिंग आ जाती है उनमें। तो सूजी हुई मांसपेशियों को रिलैक्स करने के लिए आप आइस पैक का मदद ले सकते हैं। ये बहुत ही कारगर उपाय है। सिर से लेकर माथे, गर्दन के पीछे तक 10 से 15 मिनट सिकाई कीजिए। आइस पैक के कई सारे रेडीमेड जो है वर्जन जो है आपको बाज़ार में मिल जाएंगे, जिन्हें आप फ्रिज में रखकर जमा सकते हैं और काम में ले सकते हैं। यदि आपको बाज़ार में आइस पैक नहीं मिलता है तो आप ऑनलाइन बाज़ार से भी खरीद सकते हैं। ऑनलाइन बाज़ार में ख़रीदने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में हम लिंक छोड़ देंगे, वहाँ से भी आप खरीद सकते हैं। इसके अलावा आप सेब के सिरका का प्रयोग कीजिए। जी हाँ, सेब का सिरका जो है बहुत ही ज़बरदस्त राहत दिलाता है migraine में, और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। तो एप्पल साइडर विनेगर, जिसे सेब का सिरका कहा जाता है, migraine में राहत दिलाने में बहुत मददगार साबित होता है। क्या करना है, एक गिलास पानी लीजिए, एक छोटा चम्मच सेब का सिरका या दो चम्मच भी ले सकते हैं, एक चम्मच शहद मिलाकर पीजिए। दिन में दो बार ले सकते हैं। लगभग तीस दिनों तक आप लगातार पीजिए। और जब भी migraine का दर्द हो, migraine महसूस हो रहा है, दो तीन चम्मच ले सकते हैं आप। ये शरीर को साफ करने में, शुगर और ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में, वजन कम करने में और हड्डियों और जोड़ों के दर्द में भी राहत दिलाने में मददगार है। तो सेब का सिरका जो है आप प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा लेवेंडर का तेल, लेवेंडर का तेल का प्रयोग कर सकते हैं। थोड़ा सा गर्म पानी करिए, इसमें लेवेंडर के तेल की कुछ बूंदें डालिए और सूंघिए, खुशबू लीजिए। ये भी migraine को काफ़ी हद तक रिलैक्स करने में मददगार होता है। तुलसी का तेल भी आप प्रयोग में ले सकते हैं। तुलसी का तेल भी बहुत प्रभावकारी माना जाता है। तो तुलसी के तेल की आप हल्की हाथ से मसाज कर सकते हैं, लगा सकते हैं। इसके अलावा सिर में मालिश करने से भी migraine में काफ़ी राहत मिलती है। हल्के हाथों से आप किसी तेल को गर्म करके और अपने बालों में इसकी मसाज कीजिए। हल्के हाथों से अपने ललाट पर इसकी मसाज कर सकते हैं, तेल की मसाज कर सकते हैं। आप अदरक का प्रयोग कर सकते हैं। अदरक भी जो है बहुत फ़ायदेमंद है। जब खासकर मितली आ रही है, उल्टी हो रही है, जी मचला रहा है, तो आप अदरक का प्रयोग कर सकते हैं। अदरक को छील कर इसके छोटे छोटे टुकड़े कर लीजिए, पानी में उबाल कर इसे ठंडा करिए, इसमें थोड़ा सा शहद और नींबू की कुछ बूंदें मिलाकर आप इसे पीजिए। इससे migraine के दर्द में काफ़ी राहत मिलने लगती है। धनिया भी जो है migraine में काफ़ी मददगार होता है। जो धनिया जो आप धनिया पत्ते वाला धनिया जो काम में लेते हैं, जिसकी चटनी भी बनाई जाती है, आप उसको भी प्रयोग में ले सकते हैं, या फिर धनियों के बीज को भी आप प्रयोग में ले सकते हैं। तो आप इसे कच्चा भी उपयोग में ले सकते हैं, चटनी बना के उपयोग में ले सकते हैं, या फिर धनिए के बीज से चाय बनाकर, उबाल कर, काढ़ा बनाकर भी आप पी सकते हैं। देखिए, migraine इन उपायों से, घरेलू उपायों से वैसे पूरी तरह से ठीक हो जाता है, लेकिन यदि migraine बहुत ज़्यादा तेज़ है, सहन नहीं हो पा रहा है, असहनीय है, तो आप डॉक्टर की सलाह लेकर कुछ दर्द निवारक दवाओं का प्रयोग भी कर सकते हैं। वैसे करना नहीं चाहिए, लेकिन यदि बिल्कुल ही ऐसी हो चुकी है स्थिति कि बस अब तो लेनी ही पड़ेगी, तो फिर आपको ले लेनी चाहिए। इस तरह से आप migraine से बच भी सकते हैं और migraine होने पर कुछ राहत पा सकते हैं, पूरी तरह से भी राहत पा सकते हैं। आशा है ये जानकारी, यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, यूज़फुल लगा होगा। तो क्यों कंजूसी कर रहे हैं भाई, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए, शेयर कीजिए। क्या पता आपका एक छोटा सा शेयर आपके यार दोस्त मित्र रिश्तेदारों में किसी के काम ही आ जाए। तो अभी इसे शेयर के बटन पर शेयर कीजिए। सब्सक्राइब भी आप कर सकते हैं। इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, और लाइक तो आप कर ही देंगे भाई, क्योंकि हमने भी मेहनत की है और आपने भी सुनने की, देखने की जहमत की है, तो लाइक के बटन पर ज़रूर क्लिक कीजिए। तो एक नया वीडियो, एक नई जानकारी लेकर मैं आपका दोस्त Narendra Agarwal फिर मिलूंगा। तब तक के लिए तब तक के लिए stay healthy, stay happy. Thank you for watching my video. Thanks. जय श्री राम, जय हनुमान।